Good evening everyone and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are back in the Lakshya batch for Power Electronics module number 2. और आज मैं आपके लिए एक टॉपिक लेके आया हूं that is called as the line commutated inverter, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि रेक्टिफायर किस कंडीशंस में एज अ इन्वर्टर वर्क करता है, कब एक रेक्टिफायर डीसी से पावर को एसी में भेजता है rather than converting AC to DC. ये बात आप आज जानोगे। छोटा सेशन होने वाला है बेटा, ये उतना लंबा सेशन नहीं होगा because it is a very very small topic but very important, क्योंकि बहुत बार आप नहीं पहचान पाते हो कि कब एक rectifier as a rectifier work कर रहा है और कब वो एज अ इन्वर्टर काम कर रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं यार। Let me start by first introducing myself. My name is ankit goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have taught more than 1 lakh student in the online and the offline classes and currently working as a director at Unacademy for GATE department. अब ये तो बातें मेरे बारे में आप लोग जान गए हो बेटा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चों, ये जो चैनल है, ये चैनल हर वो कोशिश करता है जो बच्चों को आगे बढ़ा सकती है, हर वो इनिशिएटिव लाता है जिससे हमारे बच्चों को फायदा हो सकता है। अब आप देखो रिसेंटली बेटा आज ही से दीप्तांशु सर ने आपके लिए मेजरमेंट स्टार्ट कर दिया है, जबकि आप लोगों की काफी टाइम से डिमांड थी कि सर मेजरमेंट आना चाहिए, और देखो आ गया। तो that is the kind of attitude, that is the kind of work that we do on this channel. और इसी कारण से बेटा this is the best ever channel for electrical and ECE students. अब लेकिन साथ ही साथ हमारे जो इनिशिएटिव है बेटा वो Unacademy ऐप पे भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, तो आप सभी लोग Unacademy ऐप इंस्टॉल जरूर कीजिए बेटा। उसके बाद हमारे सभी फ्री इनिशिएटिव्स का फायदा लीजिए, बस उन्हें अनलॉक करने की देरी है simply by using the code Ankit ESE, ठीक है। अब बच्चों आपको करना क्या है, आपको Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लेना है अपने फोन में ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से। उसके बाद एक तो आप मुझे फॉलो कर लीजिए, इसके अलावा कोई भी स्पेशल क्लास आपको देखनी है तो वो सारी इस लिंक पे आपके लिए अवेलेबल है। जितनी भी बेटा मैंने डेढ़ साल में स्पेशल क्लासेस ली हैं सब मैंने आपको यहाँ पे अरेंज करके दी हैं। इसमें अगर आप पहले फोल्डर के अंदर जाएंगे जिसका नाम है अपकमिंग, तो आपको लिंक्स मिलेंगे आगे आने वाली क्लासेस के। और मैं एक बहुत ही स्पेशल सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं बेटा स्पेशल क्लासेस के अंदर। इस सीरीज के अंदर हम क्या करने वाले हैं, पीएस भीमरा के for electrical machine objective and subjective question practice करने वाले हैं।
तो बेटा अगर आप भी इस सीरीज का हिस्सा बनना चाहते हो, आप भी ये सीरीज अटेंड करना चाहते हो, तो जल्दी से जल्दी Unacademy ऐप इंस्टॉल करके ये अनलॉक कर लो और इस लिंक को विजिट जरूर करना, आपको मजा आ जाएगा। लिटरली सारी क्लासेस सेग्रीगेटेड हैं। जैसे यहाँ पे PSU के लिए प्रैक्टिस सीरीज है, GATE के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, GATE के लिए मिक्स क्वेश्चंस हैं, मैराथन सेशंस हैं, हर चीज जो बेटा आपकी तैयारी को एक कदम आगे बढ़ा सकती है, that is available on this link. इसके अलावा आप चाहो तो आ सकते हो प्लस पे, क्योंकि प्लस पे आता है बेटा और मजा, वहां होती है live classes by all the top educator. पूरे Unacademy के एजुकेटर्स का एक्सेस आपको मिल जाता है प्लस पे। यहां पे कॉम्प्रिहेंसिव के साथ साथ लगते हैं आपके लिए क्रैश कोर्स, आपको दिया जाता है घर के लिए डेली असाइनमेंट, हर संडे होता है टेस्ट। इसके अलावा बेटा एक अलग से टेस्ट सीरीज, क्वेश्चन बैंक आपके लिए है। और सबसे बढ़िया बात यह कि मैं डेली शाम पांच बजे लाइव आके सभी बच्चों के डाउट सॉल्व करता हूं। तो डेली बेटा मैं ऑलमोस्ट थर्टी टू फोर्टी डाउट्स आंसर करूंगा पर्सनली लाइव। बट अगर और आगे जाना है तो आइकॉनिक के लिए जाओ, वहां ये सबके साथ मिलेगा पर्सनल कोच जो बनवाएगा आपका स्टडी प्लानर, टीचर्स आपको गाइड करेंगे स्टडी बूस्टर सेशन में, टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा और साथ-साथ एक डेडिकेटेड टीम आपको मिलेगी जो इमीडिएटली आपके डाउट आंसर करेगी। तो बेटा ज्वाइन करते हो जब प्लस तो वहां कोड लगा देना अंकित ESE, ताकि आपको इमीडिएट मिले टेन परसेंट डिस्काउंट। आप आ जाओ मेरी पर्सनल गाइडेंस के अंदर। अदर देन दैट बच्चों, ये सिग्नल एंड सिस्टम स्टार्ट हुआ है विष्णु सर का और मेरा मशीन चल रहा है। मशीन बेटा ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा है, daily seven A M to nine A M, इसके अलावा ten A M to twelve noon. इस बार प्लस वाले बच्चों का मशीन एकदम नेक्स्ट लेवल जाने वाला है। इतनी ज्यादा ताबड़तोड़ प्रैक्टिस कराई जा रही है कि मशीन का क्वेश्चन एग्जाम में ना बने ऐसा इंपॉसिबल है। और बेटा साथ ही साथ आप लोगों के लिए नेक्स्ट कॉम्बैट है फर्स्ट ऑफ अगस्त को, तो सभी लोग अटेंड करेंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एनरोल कर लेंगे simply by unlocking it using the code Ankit ESE। और बेटा अगर आप अभी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको दिया जा रहा है इसके अंदर कैंपस प्लेसमेंट का सब्सक्रिप्शन, ठीक है। और साथ ही साथ बेटा आपके लिए प्लस की प्राइसिंग वन ईयर की है thirty two four fifty, two year है forty seven two hundred, iconic one year forty five two twenty five, two year sixty six six hundred. मैं यही रिकमेंड करूंगा बच्चों, टू ईयर्स के लिए जाओ, मैक्सिमम बेनिफिट लो। चलो तो आ जाते हैं भाई Line Commutated Inverter. अब ये Line Commutated Inverter का मतलब क्या होता है बेटा?
Line commutated inverter का मतलब होता है जब एक रेक्टिफायर एज अ इन्वर्टर काम करता है। सर इसे लाइन कम्यूटेटेड क्यों बोला? बेटा देखो, एक नॉर्मल इन्वर्टर जब आप पढ़ते हो ना तो उसके अंदर कम्यूटेशन सर्किट आपको अलग से लगाना पड़ता है, ठीक है, उसके अंदर आपको अलग से एक कम्यूटेशन सर्किट लगाना पड़ता है। लेकिन जब रेक्टिफायर ऐसा इन्वर्टर काम करता है तो जो इसका एसी सप्लाई होता है that will help you to commutate the device. तो मैं यहां पे क्या बोल रहा हूं, the AC, the AC source helps in, helps in commutation, commutating the device. The AC source helps in commutating the device. So we do not need, we do not need any commutation circuit. यहां कोई कम्यूटेशन सर्किट की नीड हमको नहीं पड़ती है, ठीक है भाई, इसीलिए बोलते हैं Line Commutated Inverter. अब बेटा अगर इन्वर्टर है तो आप ये जरूर चाहोगे that power should go from DC to AC, correct? Power must go from DC to AC. अब पावर अगर डीसी से एसी भेजनी है तो पावर फ्लो रिवर्स होना चाहिए, ठीक है, पावर फ्लो रिवर्स होना चाहिए। अब पावर फ्लो अगर रिवर्स करना है तो आपके पास दो रास्ते हैं, आपके पास दो रास्ते नहीं बेटा, इसको डुअल कन्वर्टर नहीं बोलते, डुअल कन्वर्टर मैं कराऊंगा थर्सडे को, ठीक है, थर्सडे को लूंगा डुअल कन्वर्टर की क्लास, छोटा सा टॉपिक है बट वो गेट के अंदर नहीं है। तो विनय मेरे भाई एक चीज बताओ, मैंने बोला था मॉड्यूल टू में पंद्रह सेशन लगेंगे क्योंकि नॉर्मली उतने लगते हैं। अब आपको ज़्यादा डिटेल में अगर मॉड्यूल टू पढ़ाया और ट्वेंटी लेक्चर लग गए तो बताओ गड़बड़ है क्या इसके अंदर? मतलब नहीं कराना चाहिए था डिटेल में, ऊपर से भगा देना चाहिए था। अब आप लोगों की जैसी जैसी डिमांड आई, जिस पेस पे आप लोग चले उस पेस पे आपको पढ़ाया गया। अब तो ये भी समस्या है कि भाई ज़्यादा डिटेल क्यों पढ़ा रहे हो, गजब हो, क्वालिटी भाई क्यों दे रहे हो, हम तो यूट्यूब वाले हैं, हमें तो देना ही नहीं चाहिए आपको क्वालिटी, हम तो फ्री पढ़ रहे हैं सर, हमारे लिए तो बस ना नाम मात्र पढ़ाया करो, ऐसे ही है ना। हाँ बेटा बिना एनालॉग के कर सकते हो Power Electronics. अब आगे की बात सुनो बेटा, अगर पावर फ्लो रिवर्स करना है तो आपके पास दो रास्ते हैं, या तो वोल्टेज रिवर्स किया जाए या तो करंट रिवर्स किया जाए, करेक्ट। करंट रिवर्स कर नहीं सकते क्योंकि ना ही एससीआर ना ही डायोड नेगेटिव करंट को अलाउ करता है। तो हम क्या कहते हैं, पहली बात, for power to flow, for power to flow From DC to AC, from DC to AC either I और V must reverse, ठीक है, ठीक है भाई, आइदर I और V must reverse. अब यहां पे क्या होगा बेटा, अगर I या V को आपको रिवर्स करना है तो I can not reverse, I can not reverse as SCR is unidirectional, SCR is unidirectional, ठीक है। तो बेसिकली वोल्टेज को रिवर्स करना पड़ेगा, वोल्टेज को रिवर्स करना पड़ेगा भाई। अब वोल्टेज को रिवर्स करने के, वोल्टेज को रिवर्स करने के दो रास्ते हैं, या ये कह लो वोल्टेज कैसे रिवर्स होगी। अगर हम कहें V naught must be reversed, ठीक है, और दूसरी बात बच्चों एक और चीज, there must be an energy source, there must be an energy source on DC side. अब ये डीसी साइड पे क्या एनर्जी सोर्स हो सकता है बेटा? ये जैसे बैटरी हो सकती है डीसी साइड पे एक एनर्जी सोर्स, ये सोलर सेल भी हो सकता है, ये सोलर सेल भी हो सकता है, ठीक है। यहां पे कोई भी आपका डीसी सोर्स हो सकता है जो कि एनर्जी, जो कि एनर्जी डिलीवर कर पाए। बिना एनर्जी डिलीवर करे काम नहीं चल सकता, ठीक है, बिना एनर्जी डिलीवर करे काम नहीं चल सकता। चल अब बच्चों यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे आप एक बात को समझिए कि we reverse polarity, we reverse polarity of battery so that it delivers power. देख रहे हो, it delivers power. E के पॉजिटिव टर्मिनल से निकल रहा है ना करंट, ई के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकल रहा है, तो ये बैटरी डिलीवर पावर करेगी, ठीक है। समझ आ रही है बात बच्चों? ये बैटरी पावर डिलीवर कर रही है, सही है ना? सही है यहां तक? अब बच्चों इसके अंदर क्या होता है, अगर हम बात करें एक सिंगल फेज फुल कन्वर्टर की, तो वी नॉट होता है two V M by pi cos alpha. Single, sorry single phase नहीं, three phase semi three phase full converter की वी नॉट होता है three V M L by pi cos alpha. ठीक है, अब यहां तक अगर बात हमको क्लियर हो गई तो हम ये कह सकते हैं कि अगर अल्फा लेस देन 90 हुआ तो दोनों सूरतों में V naught is greater than zero, alpha अगर ग्रेटर देन 90 हुआ तो V naught is less than zero. अब यहां पे बेटा अगर देखा जाए ना तो एक्चुअली अगर हम वी नॉट आई नॉट की टर्म्स में बात करें तो ये जो फुल कन्वर्टर होते हैं ये ना एक्चुअली दो क्वाड्रेंट में काम कर सकते हैं। कौन कौन से दो क्वाड्रेंट बेटा? First and the fourth quadrant. यहां पे ये वर्क करेगा एज अ रेक्टिफायर और इधर ये वर्क करेगा Line Commutated Inverter. ठीक है, तो ये दो चीजें हो सकती हैं। फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर, फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर क्या होगा, वी नॉट आई नॉट का प्रोडक्ट नेगेटिव होगा, जिसका मतलब है पावर उल्टा फ्लो करेगा। अब बेटा यहां पे अगर हम वी नॉट लगाएं, ठीक है, आज कहां से वैसे इतने बच्चे आ गए क्लास में, by K V L V naught is minus E plus I naught R. ठीक है, ये हो गया। तो minus E plus I naught R और वी नॉट का एक फॉर्मूला ये हो जाएगा two V M by pi cos alpha और three V M L by pi cos alpha. ठीक है, जहां पे कि अल्फा ग्रेटर देन 90। बस इतनी चीज आपको याद रहनी चाहिए। ठीक है, बस इतनी चीज आपको याद रहनी चाहिए बच्चों कि किस तरह से आप निकाल सकते हो वी नॉट की वैल्यू। बात क्लियर हो गई सबको, अच्छे से समझ आ गया? अब क्वेश्चन पे आ जाओ। चलो first question, अरे वाह, एक वीक में 38 लेक्चर खत्म कर लिए हो। A solar energy installation utilizes a three-phase bridge converter to feed energy to a power system through a transformer. The energy is collected in a bank of 400 volt battery and is connected to a converter through a large filter choke of resistance 10 ohm. Maximum current through the battery will be. अब देखो बेटा, कहीं भी ना इन्वर्टर वर्ड आपको देखने नहीं मिलेगा इस तरह के सवालों में। आपको एनर्जी फ्लो का डायरेक्शन देखना है, आपको एनर्जी फ्लो का डायरेक्शन देखना है। यहां पे इसने क्लियर कट बोला है कि सोलर एनर्जी से हम पावर सिस्टम में एनर्जी पहुंचा रहे हैं, यानी कि क्या कर रहे हैं, डीसी से एसी जा रहे हैं। अगर डीसी से एसी जा रहे हैं that means it is working as a line commutated inverter. चलिए come on everybody, maximum current पूछ रहा है बैटरी का, आई नॉट का मैक्सिमम वैल्यू। बेटा क्योंकि मैं टीचर हूं तो टीचर को तो याद रखना पड़ेगा क्योंकि उसको पढ़ाना है, और एक ही सब्जेक्ट जब बार बार पढ़ाऊंगा, उसके बार बार डाउट्स बताऊंगा तो याद रहेगा। रिटेंशन का बेस्ट मेथड दो होते हैं, रिवीजन और डाउट सॉल्विंग। अगर आप लोग आपस में एक दूसरे के डाउट सॉल्व करोगे ना तो आपका रिटेंशन बहुत अच्छा होगा। वैसे अभी आप लोगों के लिए दो तीन नए इनिशिएटिव मैं स्टार्ट करने वाला हूं, कुछ एक चैनल लेवल पे, कुछ एक इंडिविजुअल लेवल पे। Power electronics इन प्लस, बेटा ऑलरेडी मैं प्लस पे पाँच घंटे दे रहा हूं सौरजीत, कभी कभी तो प्लस वाले बच्चों को छः घंटे भी दे रहा हूं। अब इतना देने के बाद तो बेटा ऑब्वियस सी बात है एक और सब्जेक्ट लेना तो स्कोप नहीं है वहां पे। बट मशीन के बाद मैं पावर सिस्टम कराऊंगा, उसे भी कम डेज में कराऊंगा, ज्यादा टाइम देके, फिर Power Electronics. नवंबर तक आपका तीनों कोर सब्जेक्ट मैं खींच दूंगा। देखें, देखो हमें क्या पता है, ई की पोलैरिटी रिवर्स करने की वजह से ये आएगा, आई नॉट ये हो गया। Now in line commutated inverter, line commutated inverter V naught is less than equal to zero. तो आई नॉट मैक्स अगर निकालना है तो वी नॉट की मैक्सिमम वैल्यू जीरो है, वी नॉट नेगेटिव होता है ना, तो वी नॉट की मैक्सिमम वैल्यू जीरो है बेटा, तो ये आ गया चालीस एम्पियर।
40 एम्पियर। बी आप लोग 80 कहां से निकाल दिए भाई, 40 एम्पियर आएगा। ठीक है, वी नॉट की जो मैक्सिमम वैल्यू है that is zero. V naught positive थोड़ी हो सकता है बेटा, अगर वी नॉट आपने पॉजिटिव मान लिया तो गलत हो गया, पॉजिटिव हुआ तो फिर ये इन्वर्टर थोड़ी हुआ, फिर तो रेक्टिफायर हुआ। अगला देखो भाई, KVA rating of input transformer, ये जो थ्री फेज सप्लाई वाला ट्रांसफॉर्मर है इसकी केवीए रेटिंग मांग रहा है, यानी कि maximum apparent power, maximum apparent power. देख रहे हो क्वेश्चन स्टार्ट करते ही जनता गिर जाती है, इसका मतलब है यूट्यूब पे डिमांड कुछ ऐसी है कि सर सवाल ना कराएं, थ्योरी पढ़ाएं। थ्योरी पढ़ के बड़ा अच्छा फील आता है, इजी लगता है, तो मजा आता है, कर, करेक्ट। इसीलिए अब देखो जब प्लस पे कोई सब्जेक्ट लग रहा है, जैसे मशीन लग रहा है, मशीन में अभी हमारा ट्रांसफार्मर भी नहीं पूरा हुआ है, 450 के अप्रॉक्स क्वेश्चन हम कर चुके हैं विदाउट ट्रांसफार्मर बीइंग कंप्लीटेड। अभी ट्रांसफार्मर चल रहा है, खत्म करते करते ना ट्रांसफार्मर को 500 के आसपास हम पहुंच जाएंगे आराम से। तो ये लेवल हो जाता है डिफरेंस। वहां पे बच्चे उतनी शिद्दत से मेहनत करते हैं ना कि पढ़ाने में मज़ा भी आता है और जितना काम दो वो लोग करके भी लाते हैं। भले एनर्जी बहुत स्पेंड होती है, एनर्जी तुम लोगों से ज़्यादा खर्चा होती है, लेकिन मज़ा आता है। शुभम कह रहे हैं सी, देखते हैं भाई। देखो मेरे भाई यहां पे क्या करोगे, आई नॉट मैक्सिमम वैल्यू कितनी है 40। अब ये मत कहना इसकी R M S 40 by root two होगी, आई नॉट एक कांस्टेंट करंट होता है। अगर मैं आपसे कहूं सप्लाई आर एम एस एक थ्री फेज रेक्टिफायर की, तो आई नॉट तो एपरेंट पावर होगी यही होगी ना। वीएस आपको दिखा रखा है 400 वोल्ट है, लिखा है ना 400 बाय 400 ट्रांसफॉर्मर, रूट थ्री से रूट थ्री कटेगा, 22.6 केवीए। ये क्वेश्चन ना एक्चुअली GATE का ही है, ये क्वेश्चन GATE का ही है, ये सब GATE के अंदर ही पूछे जाते हैं, Line Commutated Inverter जो है। अगला देखो बेटा, A single phase fully controlled bridge is used for electrical braking of a separately excited DC motor. It is represented by an equivalent shown in the figure. Assume load inductance is sufficient to ensure continuous and ripple free current. Source voltage is 230 volt 50 hertz. Firing angle बताना है अगर I naught 10 है, करिए।
करो भाई फटाफट से फायरिंग एंगल बताओ अगर आई नॉट टेन है। जैसा मैंने बोला आज का लेक्चर काफी शॉर्ट होने वाला आपके लिए, वाला वीडियो काफी शॉर्ट रहेगा। कल हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बेटा सोर्स इंडक्टेंस, ठीक है। कल हम लोग सोर्स इंडक्टेंस करने वाले हैं। इस चैप्टर में गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से लास्ट टॉपिक है, ठीक है। गेट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो कल लास्ट टॉपिक है मॉड्यूल नंबर टू का। ESE के लिए एक टॉपिक और पढ़ाऊंगा, डुअल कन्वर्टर। इस फ्राइडे आप लोगों का मॉड्यूल नंबर टू खत्म करेंगे, यानी कितने लेक्चर पे, फोर्टी टू पे, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव लेक्चर हो जाएंगे आपके मॉड्यूल टू में, सेवनटीन लेक्चर्स हैं आपके मॉड्यूल वन के अंदर। तो फोर्टी टू लेक्चर्स में आप कहीं ना कहीं ये मान सकते हो फिफ्टी एट टू सिक्सटी आवर्स का कंटेंट। लास्ट ईयर का कंप्लीट power electronics सेवेंटी आवर्स का था, इस बार ऑलमोस्ट सिक्सटी आवर्स आपके हो जाएंगे मॉड्यूल टू तक। क्या आ रहा है, बी आ रहा है किसी का, सी आ रहा है, देखें देखो यहां पे वी नॉट क्या लिखोगे, बैटरी उल्टी है ना, बैटरी की पोलैरिटी देख लिया करो बेटा केवीएल में। बैटरी है वन फिफ्टी वोल्ट की, आई नॉट दिया है टेन एम्पियर, दिया था ना अभी कहीं पे, हाँ ये रहा, और रेजिस्टेंस है टू। तो बेटा ये आ रहा होगा वन ट्वेंटी नाइन डिग्री, ठीक है, सही। बी तो आएगा ही नहीं, सही बात है, नाइंटी से ऊपर है। सौरजीत एकदम सही बात बोल रहे हो बेटा, डिलीट क्यों कर दिया इतनी सही बात लिख करके। Which topic of power electronics should be prepared for HPCL? बेटा एचपीसीएल के तो मैंने पूरा क्रैश कोर्स कराया है power electronics का मेरे बच्चे। चलो अगला, ये बोला है each thyristor will be reverse biased for a period of, बताओ भाई ये थ्री फेज होगा बेटा, ये सिंगल फेज नहीं होगा। ये वाला फिगर गलत है, ये फिगर जाने दो, ये पिछले क्वेश्चन का ही आ गया है। इसमें देखो बैटरी आपको दी है थ्री फिफ्टी वोल्ट की, करंट दिया है ट्वेंटी एम्पियर, रेजिस्टेंस है पॉइंट फाइव ओम। आपसे रिवर्स बायसिंग पूछी है कितने एंगल की होगी।
ESE mains के लिए कोई स्पेशल बैच कहां पे अतुल? यूट्यूब पे? बताओ भाई, यूट्यूब पे कह रहे हो? बाकी लोग बताओ भाई, इसका आंसर बोलो। डी देखते हैं, बाकी लोग बताओ भाई, अभी ने तो बता दिया है। ए Unacademy पे, Unacademy पे स्टार्ट होने वाला है बेटा मेंस का बैच, बिल्कुल होने वाला है। अब देखो वी नॉट कैसे लिखोगे, सोलर सेल है तो ये सोर्स है। अब ये मत कहना सर आपको कैसे पता सोलर सेल एनर्जी देगा, यहां लिखा भी है और सोलर सेल कभी एनर्जी लेता नहीं, देता है। सोलर सेल करेगा क्या तुम्हारी एनर्जी का? थ्री फेज है बेटा, मुझे कोई बताएगा अल्फा कितना आ रहा है यहां से? V M L four forty root two, मेरे अनुसार 125 डिग्री आ रहा होगा ये, करेक्ट। अब देखो थ्री फेज के अंदर मैंने आपको ना सर्किट टर्न ऑफ टाइम लिखवाया था बेटा, याद है? 240, ठीक है। तो सर्किट टर्न ऑफ टाइम कितना हो जाएगा?
तो रिवर्स बायसिंग का जो एंगल है ना वो 55 डिग्री आ गया, ठीक है, 55 डिग्री आ जाएगा। समझ में आया? ये सर्किट टर्न ऑफ टाइम से रिलेटेड है, देखो कितना स्मार्टली रिलेट किया है। Line Commutated Inverter भी आ गया और सर्किट टर्न ऑफ टाइम का फंडा भी आ गया यहाँ पे। क्लियर हो गया भाई? तो बेटा यही है Line Commutated Inverter, इतना नॉलेज आपको होना चाहिए, तब आप रेक्टिफायर एज अ इन्वर्टर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस कर सकते हो, बहुत अच्छे से बना के आ सकते हो एग्जाम में क्वेश्चन, बस पहचानने की देर है। अगर ऐसा बोले पावर डीसी से एसी जाएगी तो फिर माने इन्वर्टर है। नहीं बेटा, बैटरी के बिना तो हो ही नहीं सकता ना बेटा। गिव मी मनी, जो भी तुम्हारा नाम है, एक छोटी सी बात सोचो, अगर आप कह रहे हो पावर डीसी से एसी जा रही है तो डीसी में आ कहां से रही है पावर? डीसी में आएगी तो मेरे बच्चे बैटरी से ही ना, सप्लाई तो यही कर रही है ना, पावर एसी में जाएगी कैसे भाई? एक सोर्स होगा, एक लोड होगा। अगर एसी लोड की तरह एक्ट कर रहा है तो पावर तो बैटरी डिलीवर कर रही है, ठीक है। लाइन कम्यूटेटेड का मतलब विनय मैंने शुरू में ही लिखवाया बेटा कि यहां जो एसी सप्लाई, एसी सप्लाई है that is basically, uh, helping in commutation, जो एसी वाला साइड है, तो लाइन कम्यूटेशन का मतलब वो है, ठीक है। इग्नोर कैसे करूं तुम्हारा नाम, नाम लेके ही तो आंसर देना पड़ेगा। अब तुम नाम इतना खतरनाक रखे हो, अकाउंट तो चेंज कर लिया करो क्लास में आते हुए। चल ये क्लियर हुआ भाई? तो फिर आज का सेशन यहीं तक रखेंगे, कल सोर्स इंडक्टेंस चालू करेंगे। आज आप लोग एंजॉय कर लो, है ना। फ्राइडे तक मैं आपका मॉड्यूल टू वाइंड अप कर दूंगा। और बच्चों ये लिंक जरूर विजिट कर लेना, इस लिंक पे आपको एकदम नई फीलिंग आने वाली है। ये लिंक मैंने काफी अपडेट कर दिया है और आज मैं स्पेशल क्लासेस बना दूंगा, तो कल आपको मजा आने वाला है। अपकमिंग क्लासेस के अंदर लिंक मिल जाएगा। मेरे साथ मशीन तैयार करो, लाइव बहुत एंजॉय करोगे और बहुत एग्जाम में फोड़ोगे भी, ठीक है। और अगस्त 1 यानी संडे याद रखेंगे कॉम्बैट होने वाला है। लिंक डिस्क्रिप्शन में एनरोल कर लो using the code Ankit ESE, ठीक है। अदर देन दैट बेटा सिग्नल चालू हो गया है विष्णु सर का प्लस पे। इसके अलावा मेरा मशीन्स चल रहा है, डेली 4 घंटे क्लास चल रही है, सेवन ए एम से नाइन ए एम और 10 से 12। तो आ जाओ, बहुत मजा आ रहा है यार क्लास के अंदर, आप लोग भी काफी एंजॉय करोगे। और अगर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले रहे हो ना तो कैंपस प्लेसमेंट की तैयारी भी कराई जा रही है, ठीक है बेटा। मेंस का बैच जल्दी ही आ जाएगा अतुल, प्लान हो रहा है। अब देखो बेटा, अगर आप प्लस पे आते हो तो आपकी 24 मंथ्स की फीस है 42,480, 12 मंथ्स की है 29,205। यहां पे बस आप कोड लगा देना Ankit ESE, iconic for 1 year 45, 225, 2 year 66, 600, ठीक है। ESE मेंस के बारे में क्या बताऊं, बताओ अतुल।
बेटा Unacademy की अलग से कोई टेस्ट सीरीज नहीं आएगी। दिस इज माई कितने मार्क का प्रिपरेशन पे प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना चाहिए मेरे हिसाब से 220 अबव। ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, तो आप लोग इस प्रोफाइल को फॉलो कर सकते हो, मुझे मैसेज कर सकते हो। This is my Telegram channel. Telegram पे एक नया इनिशिएटिव आने वाला है बहुत जल्द कि यूट्यूब की क्लास खत्म होते ही क्विज होगी आपकी टेलीग्राम पे, तो आप लोगों को इमीडिएटली टेलीग्राम पे जाना होगा after the after your lecture, जहां पे हम क्विज करेंगे, एक या दो दिन में इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और बेटा अगर हमारे वीडियो में कोई भी चीज आपको ऐसी लगती है which is offensive to any person, religion, caste, creed, student, teacher, तो आप उसको रिपोर्ट कर सकते हो। फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। If it is right you will be rewarded और इट्स पे एक्शन इमीडिएटली लिया जाएगा। So thank you everybody. Like और शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आते रहें। कल मिलेंगे शाम छह बजे और डिस्कस करेंगे सोर्स इंडक्टेंस। Thank you.